नमस्का दोस्तों हम आपके स्मक्ष दो महत्वपूर्ण और गंभीर विशे लेकर उपस्तित हुए हैं यह कहा जाता है कि यूवर्ग राश्ट्र का भविश्य है प्रंतु प्रंतु मोदी सरकार उस राश्ट्र के भविश्य को पर ग्रेहन लगाने पर तुली है और उसे अंधकार मैं बना रही है आज देश में हर तरफ चोरियों ही चोरियों की गूंज है कोई बैंक से पैसे चुरा रहा है कोई सेना के विमानों की खरीद में मोटे ठेके की रकम लेकर उड़ा जा रहा है कोई सेसी की परवेश परिक्षा में सीटे और नौकरियां चुरा रहा है कोई चुनावी शडियंतर के लिए डेटा चुरा रहा है तो कोई चुनावायू की तारीखें ही चुरा रहा है और अब रहा सहा जो बचा था सबसे शरमनाख बात ये है कि छोटे छोटे इस देश के भविश्य यूवक और यूवतियों का भविश्य भी चुराया जा रहा है ऐसा नहीं कि चौकिदार को खबर नहीं है चौकिदार रजाई ओड़ कर सोने का स्वांग कर रहे है क्योंकि चोरों से कहीं न कहीं उनकी नातेदारी है लाखों विद्यार्थियों के भविश्य की चोरी हो गई उनके कठिन परिश्रम को बजार में बोली लगा कर बेचा जा रहा है दस्मी और बार्वी की परिक्षा विद्यार्थी के भविश्य की बुनियाद होती है मोदी सरकार ने CBSC के एक नहीं दो नहीं तीन पेपर लीग करवा कर उस बुनियाद की चोरी करवा दी और इसलिए इसलिए इस देश के यूँ आप कह रहे हैं के ना रोजगार ने नौकरी ने सिक्षा लीग हो रही हैं सब परिक्षा फेल हुआ चोकीदार बदलेंगे चोकीदार और करेंगे समिक्षा क्योंकि फेल चोकीदार और लीग सरकार अब मोदी सरकार की की यही परिभाशा बच गई है पहले व्यापम वाइरस ने इस देश के 72 लाख यूआउं के भविश्य पर प्रशन चिन लगा दिया जिस प्रकार से मेडिकल कॉलिज और दूसरी सीटों को व्यापम के घोटाले से शिवराज सिंग चोहान जी और भारतिये जनता पार्टी की सरकार की नाक के नीचे बेचा गया उसने इस देश के यूवाओं का विश्वास इस सरकार से उठा दिया उसके बाद S.S.C. घोटाला सामने आया दो करोड चातर चातराएं हर साल करीब एक लाख पदों के लिए S.S.C. एक्जाम में आवेदन देते जिस प्रकार से S.S.C. की नौक पेपर लीक हुए और नौकरियां बेची गई उससे इस देश के युवा को अपने भविश्य पर प्रशंचिन लगता दिखाई दिया और अब तीसरी बची थी S.S.C. Central Board of School Education वो जो युवाओं की नीव है वो जो युवाओं की शुरुवात है एक अगले भविश्य के लिए जिस प्रकार से पहले अकाउंट्स का पेपर लीक हुआ एकॉनमिक्स और मैट्स का पेपर लीक हुआ खबरे ये भी है मेरी सहयोगी रूची गुपता जी ने और रागनी जी ने मुझे बताया के विद्यार्थी इने बता रहे हैं के बायोलोजी और फिजिक्स का पेपर भी लीक हो गया परंतु अभी तक उसकी जाँच नहीं हुई जिस प्रकार दसमी और बारमी के सीबी एसी के सारे पेपर लीक हो गए अब इस देश के युवाओं के भविश्य पर भविश्य की बुनियाद पर मोदी जी ने ग्रेन लगा दिया है 24 लाख विद्यार्थी 24 लाख परिवार उनके माता पिता जो एक अगले उजुवल भविश्य की आस में दसमी और बारमी के एक्जाम की तयारी कर रहे थी उन सारे परिश्रमी विद्यार्थियों का क्या हुआ जब एक एक्जाम माफिया और सरगना जो सरकार के सरक्षन में पनपता है फलता फूलता है उन्होंने सरकारी सरक्षन के अंगर सारे पेपर बेच डाले तो मोदी जी अब एक्जाम वॉरियर क्या चीटिंग वॉरियर्स हैं आपकी परिभाशा में वो एक्जाम वॉरियर जो परिश्रम करते हैं वो एक्जाम वॉरियर जो बारा महीने पढ़ाई करते हैं वो एक्जाम वॉरियर जिनके साथ उनके माता पिता दिन रात मेहनत करते हैं उनकी मेहनत और परिश्रम का कोई मुल्य इस देश में बचा नहीं और दोस्तो तीन महतपूर्ण बाते दो महतपूर्ण बाते और पांच सवाल लेकर हम आपके वीच में आए पहली बात सीबीएसी के चेर्मेन की चेर परसन की पोस्ट दो साल तक परदान मंतरी मोधी जी और तटकाली ने चार्डी मिनिस्टर स्मृती इरानी जी ने खाली रखी क्या सीबीएसी जैसी संस्था के मुख्यपद को भी दो साल तक खाली रखा जा सकता था आखिर में जब विद्यार्थियों ने विरोध किया, अभीभावकों ने विरोध किया, सिक्षकों ने विरोध किया, सिक्षन संस्थानों ने विरोध किया तो आखिर में जुलाई 27 दोहजार सोना को सीबी एस्टी के प्रमुख की निक्ति पहली बार की गई इस सरकार के द्वारा 27 जुलाई दोहजार सोना को वो निक्ति थी 27 जुलाई 2020 तक परंतु ना सिक्षा मंत्री ना सिक्षा मंत्राले और ना प्रदान मंत्री जी को ये निश्पक्ष्टा भाई नहीं और एक साल के अंदर ही सीबी एस्टी के चेर परसन को 27 जुलाई 2020 तक जिसका टेनियोर था बरकास कर दिया 2017 में और फिर 2017 में किसको लेकर आया सितंबर आठ 2017 को शिरिमती अनीता करवाल जो मौजूदा सीबी एस्टी की चेर परसन है जो मोदी जी के साथ गुजरात में कार्य करती थी मोदी जी की चहेती हैं उनको यहाँ पर आठ सितंबर 2017 को निक्त कर दिया गया और वो जब पेपर लीक हो रहे हैं तो वो एमदाबाद में मौंटेनेरिंग पर अपनी बुख को परमोट करने में लगी है दुर भाग्ये की बात यह है क्या इस परकार से अपने चहेतों की निक्ती कर दो साल तक किसी को निक्त मत करिए जिसे 2020 तक निक्त करिए उसे एक साल में बर्खास कर दीजिए और फिर अपने चहेतों की निक्ती कर डाली है क्या इस परकार से संस्नाएं चलेंगी और बात यहीं खतम नहीं हुई हमने देखा कि पिछले लगबग एक से डेड़ साल में CBSC में क्या हुआ सबसे पहले तो 2017 में क्लास 12 की परिक्षा में परिक्षा के पेपर ही गल चेक कर दिये गए There was an error in the evaluation of class 12 board exams in 2017 A practice of inflating marks यानि बचे पास नहीं पास करो किसी तरह से इधका लगा कर गुण दोश मत देखो विद्यार्थी का परिश्रम मत देखो inflation, inflate कर दो marks और उन्हें पास कर दो एक नई practice, जो है mal practice की शुरुआत की गई और NEET का exam भी CBSC को दे दिया गए और पहली बार ही आया कि वो बच्चे जो अंग्रेजी में अपना पेपर नहीं दे सकते जो अपनी मात्र जबान में देते हैं उनके लिए बड़े मुश्किल नीट के पेपर सेट किये गए और ये बात मैंने नहीं कही ये बात लिखकर बंगाल और तमिल नाडू के सांसदों ने शिकायद की परदान मंतरी को ये CBSC का हाल है संयोग ये भी है कि SSC के अंदर भी जिनको हटाने की मांग हमने रखी थी वहां भी एक ऐसे अधिकारी की नियुक्ति की गई है जो गुजरात में जब प्रदान मंतरी जी मुख्य मंतरी थे तो उनके यहां काम करता था सब जगे अपने चहेते अधिकारियों को लगाईए और गड़बर जाला करवाईए क्या यही मोदी जी की सरकार का चाल चेरा और चरितर है और इसलिए हमारे सीने पांच प्रशन है पहला प्रशन वर्शों से CBSE में और HRD Ministry में यह प्रैक्टिस थी कि तीन भिन भिन एक्जाम पेपर दिये जाते थे विद्यार्थियों को देश के चारों जोंज में यानि पहले विद्यार्थी को एक पेपर होगा दूसरे का विद्यार्थी का पेपर पहले विद्यार्थी से मेल नहीं खाएगा और तीसरे का पहले दोनों से मेल नहीं खाएगा तीन अलग अलग किसम के पेपर दिये जाते यह हमारी प्रैक्टिस रही है ताकि कॉपिंग, चीटिंग, डुप्लिकेशन, लीके जो पेपर रोका जा सके। उनों को खारिच कर, एक जोन में एक पेपर से मौदूदा परिक्षा करवाई। क्या कारण? प्रकाश जावेट कर जी तो कोई जवाब नहीं दे रहे। सी बीएसी की चेर्मेन तो मौनमरत पर है। क्या कारण है कि तीन अलग अलग पेपर सेट करने की बजाए आपने पूरे देश के विद्यार्थियों का परिश्रम मिट्टी में मिल जाए। और देश को चार्ज जोन में जो बांटा था आपने उसे बंद क्यूं किया? इसका क्या जवाब आपके पास है? क्या ये इसलिए किया कि नकल और लीके जो पेपर असान हो जाए? अब तो ऐसा ही लगने लगा है. दूसरा सवाल. HRD मिनिस्ट्री और प्राइम मिनिस्ट्र द्वारा CBSC के पिछले चेर परसन का टेनियोर छोटा करके काट कर उन्हें यकायक बरकास्त क्यूं कर दिया गया? 2017 में 8 सितंबर को. और उनकी जगे एक ऐसी अधिकारी को जिन्होंने प्रदान मंत्री जी के साथ काम किया है. उन्हीं को क्यूं लेकर आया गया? ऐसी क्या सिक्षा की गुणवता, ऐसी क्या सिक्षा विद वो विशेश अधिकारी थी कि उन्हें ही चुना गया? और क्या कारण है कि वो सम्मानित अधिकारी एक्जाम माफिया और पेपर लीक को नहीं रोग पाई? के बावजूद भी सिक्षा मंत्राले और CBSC देश के विद्यारतियों का और उनके अभिभावकों का माता पिता का बेवकूफ बनाते रहे कोई पेपर लीखी नहीं हुआ जब तक सारी बातें सारवजनिक तौर से मीडिया और सारवजनिक तौर से खुली नहीं हमारा तीसरा स हाल किया ये सही है कि सिक्षा मंत्राले और CBSC के नाक के नीचे एक बऊत बड़ा एक्वाफिया फल्फूल रहा है ये बहुत गंबीर प्रशं है मैं आपका ध्याना कर्षित करूगा I'll repeat my question, क्या ये सही है कि सिक्षा मंत्राले और CBSC की नाप के नीचे एक बहुत बड़ा एक्जाम माफिया पेपर लीक माफिया फालफूल रहा है जो देश के परिशरमी विद्यारतियों के परिशरम पर ग्रेंड लगा रहा है क्या ये सारा एक्जाम माफिया और CBSC के तंतर के लोगों का नेकसस उनकी मेल जोल उनकी साथ गाठ दिल्ली पुलिस की रजिस्टर्ड एफ आई आर से प्रतम दृष्टी से साबित नहीं हो रही जिसकी एक प्रतिलिपी हम आपको दे रहे हैं हमारा चौथा सवाल CBSC के एक्जामिनेशन प्रणाली में अनेकों गड़बडियां पिछले डेड़ से दो साल में पाई गई चाहे वो बार्वींग के पेपर की इवैलुवेशन में गड़बड हो चाहे वो इंफलेशन ओफ मार्क्स की गड़बड हो चाहे वो इंड डबल इटी के जो एक्जाम्स हैं उन में रीजनल लैंगवेज में पेपर देने वाले विद्यार्थियों से ज़्यादा मुश्किल सवाल पूछने की प्रथा हो इसके बावजूद भी CBSC जो दस्वी और बार्वी के पेपर करवा नहीं रहा आपने उनको देश का M.E.E.T. यानि पूरे मेडिकल एक्जाम और I.E.T. के एंटरेंस एक्जाम क्यों सोफ रखे क्यों उसके लिए इंडिपेंडेंट बॉडी नहीं बना पा रहे क्यों पूरे देश के विद्यार्थियों का भविश है आप ग्रेंड के अंदर पर ग्रेंड लगा रहे है और हमारा पांचवा सवाल क्या C.B.S.C. के पेपर लीक स्कैम की निश्पक्ष जांच नहीं होनी चाहिए और जब आप देही सुनिश्यत हो जब तक श्री प्रकाश जावेड कर और C.B.S.C. चेर परसन दोनों को अपने पद से बरखास्त नहीं किया जाएगा तब तक कोई निश्पक्ष जांच संभव नहीं हम मांग करते हैं HRD मिनिस्टर को और C.B.S.C. चेर परसन को अपने पद से पद मुक्त किया जाए आप बिल्ली को दूद की रखवाली नहीं बिठा सकते कोई निश्पक्ष जांच संभव नहीं जैसा हमने कहा था S.S.C. चेर परसन और जितिंगर सिंग जी को हटाए बगैर S.S.C. स्कैम की जांच संभव नहीं इसे प्रकार से प्रकाश जावेड कर जी और S.B.S.C. चेर परसन को हटाए बगैर S.B.S.C. स्कैम की जांच भी संभव नहीं यही हमारी मांग है